अपने रेनो 3 प्रो को लांच कर दिया है जिहां काफी टाइम से लीक्स रूमर्स खतम हो चुके अब ओफिशल ये फोन आ चुका है और ये जो स्मार्टपोन आपको दो वेरिंट्स में मिल सकता है जो बेस है वो 8128 है और एक आपको 8256 वाला वीजू वो देखने को मिलेगा और जो प्राइस है दोस्तो मुझे नहीं पता क्या प्राइस पर होगा 20,000 या उसके ओपर भी शायद हो सकता है जो भी होगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन कमेंड में अपडेट करूँगा वहाँ पर जाके चेकाओट कर सकते हैं वैसे ये वीडियो में दोस्तो ओपो का एक जानकर यहाँ पर दे रहता हूँ तो यह है दोस्तो ओपो रेनो 3 प्रो का एक स्पेशल रिवीवर्स बॉक्स जो बहुत बड़ा है यहाँ पर ऊपर ओपो लिखा है नीचे रेनो 3 प्रो लिखा है अब देखते कि इसमें ओपो ने क्या दिया है एनिवेस हम बोलेंगे हमार और सर्प्राइस दोस्तों बॉक्स में देखेंगे उपो के लेटिस्ट ऑपो एनको फ्री ट्रू वायलेस ओफोन भी उन्हों ने बॉक्स में दिया है वैसे ही आपको सेपरेटली पर्चीस करना पड़ेगा यह सिफ बॉक्स में उन्हों यहाँ पर हमें दिया है आपको बहुत ही beautiful तरीके से हमारे ताज महल को उन्होंने यहाँ पर बना के दिया है और इस तरफ यह चोटी सी गाड़ी है और साथ में दोस्तों एक और खजाना है इसके नीचे जो मुझे उठा के देखना पड़ेगा और क्या बात है यह है दोस्तों महानगरपाली का मुख्याल है Municipal Corporation जो मुंबई के अंदर है और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों लाइट शुरू हो चुकी है और आप देखेंगे कुछ इस तरगी यह उपर से लाइट आती है और यहाँ पर यहाँ पर यह चमक रहा है तो हाँ कुछ इस तरगी की चीज़ उन्होंने यहाँ प पूल अन्बॉक्सिंग पर आप यहाँ पर दोस्तों देखेंगी बॉक्स आपको जिस्ते रिखेंगे मिलता है आज थोड़े नए अंदास में अन्बॉक्सिंग करने वाला उमीद आपको पसंद आईगी रेनो तुरी प्रो यहाँ पर सामने लिका है जो विरेंट हमारे प किलोग्रम तो हैडर बॉड़ी के लिए यहाँ पर दोनों के लिए थोड़ी जाद आपको मिलती है और मेड इन इंडिया यहाँ पर लिका गया जो अच्छी बाते पड़ावट से दोस्तों बॉक्स को ओपन करते इस तरीकी से यह स्लाइड हो जाता है और उसके बाद इसमे पिन कुछ डॉक्यमेंटेशन और एक बैक किस उन्होंने आपर प्रोवाइट किया है और उसके बाद दोस्तों माते हमारे फोन की तरफ इसको भी यहाँ से निकाल देते और यह देखेंगे यह है दोस्तों स्काइवाइट जो आपको कुछ इस तरीकी का मिलता है काफी बढ बहुत ही लाइट विट आपको यह फोन मिलता है इस मामले में दोस्तों ओपो बहुत अच्छा काम करता है कि काफी हलका फुलका आपको फोन देता है जो बहुत ही अच्छी चीज़ है दोस्तों अगर मैं पोर्ट की बात करता हूँ तो नीचे देखेंगे आपको 3.5M jack मिल मिलता है मतब 2 SIM card और एक extra microlutri card अब लगा सकते है राइट में दोस्तों आपको power button मिलता है और ऊपर देखेंगे दोस्तों आपको secondary हुई है बड़ी मुश्किल से यह भार आया दोस्तों और यह है दोस्तों ओपो के कुछ in-ear type earphones जो आपको कुछ इस तरगी की मिलते है और obviously 3.5M आपको jack मिलता है तो हाँ your phones भी उन्होंने box में दिया है तो अच्छी बात है तो यह दोस्तों सारे box content है फटावट समझाते है हमारे phone की तरफ अब यहाँ पे दोस्तों हमने हमारे phone को boot कर दिया है और सबसे पहले अगर आप देखेंगे दोस्तों जो display आपको मिलता है वो वैसे काफी impressive है आपको सामने देखेंगे dual punch hole display मिलता है और यह दोस्तों 6.4 इंच की 20-29 का आपको aspect ratio मिलता है full HD plus की super AMOLED display है और साथ में दोस्तों आपको इसमें 91.5% screen to body ratio मिलता है तो screen to body ratio भी काफी impressive है और super AMOLED दोस्तों तो जो colors वगर आपको मिलता है वो बहुत ही बढ़िया है और obviously दोस्तों display भी काफी bright है तो अगर आप outdoor वगरा में भी इसका इसका इस्तेमाल करते है तो जो visibility screen की वो आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेगी तो display दोस्तों वैसे काफी impressive है और आप देखेंगे हाथ में जप में इसको use कर रहा हूँ तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है experience यहाँ पर काफी अच्छा है anyways दोस्तों जाते हम यहाँ पर settings में और देखते कि आपको कौन सा version यहाँ पर मिलता है तो देखेंगे तो यह color over 7 ही लग रहा है आप देखेंगे color over 7 और android 10 पर बेच्ट है और एक और चीज़ ही है दोस्तों कि उन्होंने थोड़ा सा इसको change किया है आप देखेंगे इसका UI थोड़ा उन्होंने optimize किया है और icons थोड़े change करे fonts थोड़ा dark कर दि है तो इस तरगी की चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती है और यहाँ पर दोस्तों काफी सारे pre-install apps भी है लेगिन यह अच्छी बात है कि आप इनको चाहें तो निकाल सकते हैं तो यह एक चीज़ और यहाँ पर दे दिये और उसके अलावा दोस्तों बात करते हैं इसमें storage औ Amazon के HD contents stream कर सकते हैं और साथ में दोस्तों Google Cam वगेरे का भी आपको support इसमें देखने को मिल जाता है उसके अलावा दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इसके performance की तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिलता है MediaTek का latest Helio P95 वाला processor जहाँ पर दोस्तों यह अगर देखा जाए तो Helio P90 ज सकते हैं और यह भी दोस्तों आपको 12NM पर देखने को मिलता है उसके अलावा GPU की बात करेंगे तो IMG PowerWear GM 9446 वाल आपको मिलता है और यह थोड़ा उनने बूस्ट किया है और यहाँ पर दोस्तों जो Android score निकल कर आया था वह 2,25,000 के असपस आया था तो काफी impressive था यह Snapdragon 730 क का जो score आता है कुछ वैसे ही निकल कर रहा है Snapdragon 730 यह 730 GB दोस्तों दो लाग 30,000 और दो लाग 70,000 की बीच में रहता है तो यह भी कुछ उसके ही आसपस आया था जो बहुत ही impressive है दोस्तों तो जो processor दोस्तों वह बहुत ही अच्छा है gaming आप इसमें अच्छे से कर सकते हैं तो उसमें जो AI का जो टास्क होगा वो बहुत ही fast और काफी accurate आपको मिलेगा वैसे battery के बात कर लिए दोस्तों अभी तो यहाँ पर आपको 4025 एमेच की battery मिल जाती है तो काफी decent है दोस्तों और जैसी की मैंने का 30W का जो उन्होंने charger दिया है तो 20 मिनिट में आप 50% उसको charge कर सकत है और face unlock भी मिलता है तो face unlock भी बहुत ही fast आप देखेंगे फिर से एक बार आपको दिखा रहे तो तो अच्छा कासा आपको face unlock यहाँ पर बिल जाता है उसके अलावब दोस्तों camera की तरफ बढ़ते है उससे पहले आपको मैं बता दू यह है OPPO का Anko Free या Anko Free True Wireless Earphones जो आपको left to right ear की बीच में sound को वो transmit करेगा simultaneously जो कुछ इस तरह की आपको experience देगा साथ में वैसे आपको 13.4 mm ultra dynamic speaker मिलता है जो actually में काफी अच्छी बात है और उसकी अलावब दोस्तों आपको उसमें better noise cancellation मिलता है जब आप call वगरा करते तो उस वक्त आपको काफी ज्यादा help करेगा और साथ में वैसे दोस्तों आपको slide and tap वाला feature मिलता है तो उसमें आपको census मिलते, earphones के उपर जिससे आप tap कर सकते, slide कर सकते वैसे features मिलते है आपको voice accident का support मिलता है और साथ में दोस्तों आपको 5 घंटे तक का backup मिलता है normally without charging case और उसके अलबब 20 घंटे तक का अगर आप charging case कर समल क गई है और आते हैं दोस्तों हमारे earphones की तरफ लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पर एक और खोपचा है आपको कुछ accessories मिलती है जिससे आप उसको charge कर सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों देखेंगे आपको यह tip से वो इस तरीके से अच्छे style में उन्होंने यहाँ पर लग दी गई है और मेरे काल से आपको charging indicator यहाँ पर दिया गया है और उसके लाव दोस्तों आपको यहाँ पर एक चोटा सा button भी दिया है और कुछ हाँ इस तरीके का है और साथ में नीची की तरफ देखेंगे आपको type C port भी दिया गया और यहाँ पर इसको अगर आप slide करते तो आप देखेंगे इस तरगी से आपकी earphones आ जाते हैं और यह देखेंगे light भी flash हो रही इसका मतलब हम उसको Bluetooth से connect कर सकते हैं और यह देखेंगे earphones आपको कुछ इस तरगी के मिलते हैं आपको अच्छी build quality लगी दोस्तों तुरा premium material यहाँ पर उन्हें इस्तेमाल किया है यह ज automatically connect हो जाएगा और simultaneously यह दोनो ही हो जाएगे दोस्तों यहाँ पर देखेंगे दोस्तों connected हो चुका है left to right डोनो simultaneously connect हो गया जो बहुत अच्छी चीज है और अब हम इसको audio quality test कर लेते हैं और यहाँ पर एक कमाल का feature है यह दोस्तों कि जब आप अपने कान से इसको निकाल देते तो यह automatically pause हो जाता है तो हम इसको play कर देते हैं और आपको मैं audio सुनाता हूँ जो base है दोस्तों वो बहुत ही जादा impressive है और जो noise cancellation है वो बहुत ही कमाल का है तो I think यह जो यह phone है दोस्तों वो बहुत ही कमाल के मैं सोच रहां दोस्तों एक अलग से इस पर वीडियो बनाऊँगा डीटेल में कि यह कैसे काम करता है और साथ में इसकी comparison वीडियो भी लेकिया होगा लेगिन AI के आपको बहुत सारे features मिल जाते है एक और चीज़ यह है दोस्तों कि आपको इसमें up to 108 Megapixel के picture लेने का भी मौका मिलता है और अप टू 20x आपको digital zoom मिलता है अच्छी चीज़े कि आपको अगर zoom shots लेना है तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते है वैसे दोस्तों आपको 8 Megapixel क ultra weight sensor मिलता है 119 degree field of view के साथ में और उसी में दोस्तों आपको macro shots लेने का मौका मिलता है और finally दोस्तों 2 Megapixel का आपको mono वाला sensor भी यहाँ पर provide किया गया है उसके अलावा सामने की दरफ दोस्तों आपको dual punch hole मिलता है और यह बहुत impressive बात है दोस्तो 44 Megapixel का आपको सामने primary camera मिलत है super steady वगरा selfie में आपको वो सब कुछ का support मिल जाता है तो I think दोस्तों यह जो phone है इसकी जो selfie है वो बहुत ही जादा impressive है आपको बहुत जादा help करेगी लेकिन बात करेंगे दोस्तों अभी इसके कुछ camera samples की तो आप देख सकते मैंने इसमें काफी सारे pictures निकाला हूँ rear camera से आ night की बात करेंगे ultra night mode मिलता है दोस्तों तो आपको अच्छे कासे night में पर pictures मिलती है काफी bright है दोस्तों तो यह एक चीज़ आपको यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिलते है वीडियो की बात करेंगे दोस्तों आपको super steady mode मिलता है अच्छे कासे stable videos आप यहाँ पर निका आप टुट्वेंटी एक सापको digital zoom मिलता है तो यह एक अच्छी चीज़े अल्ट्रावाइट शोट्स देखेंगे दोस्तों आपको अच्छे कासे अल्ट्रावाइट यहाँ पर शोट्स मिलते है तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे है वैसे macro भी दोस्तों आप अच्छे कासे macro shots यहाँ पर निकाल सकते है सेल्फी दोस्तों आप देखेंगे बहुती कमाल की सेल्फी यहाँ पर निकल कराई है जो detailing के दोस्तों वो काफी बढ़िया है जब आप पिच्छे क्लिक करते और जब आप जूम करते तो 44 megapixel एक्चुली में काम करता है अच् यह काफी impressive है आपको बढ़िया super AMOLED display मिलती है camera specially इसका बहुती कमाल का है आपको decent battery मिलती है और जो प्रोसेसर है दोस्तों अच्छा कासा gaming processor है आप गेम किल सकते है ग्लास बैक नहीं है अगर ग्लास बेक होता तो और भी ज्यादा मज़ा आती थी लेगिन anyways overall दोस्तों काफी decent phone है आप देखते कि क्या price पर इस phone को लेके आता है OPPO उसके बाद ही में आपको ज्यादा उसके उपर comment कर सकता हूं लेकिन anyways दोस्तों वीडियो पसन आई कि आप जरूस इसको like करना काफी सारे videos में इस पर बनाने वाला हूँ और दोस्तों जो हमने unboxing किया थो हमने different type में किय हूँ कैसा लगा आपको वो भी आप मुझे अजरूस से comment करके बता सकते हैं मिलते हैं आप से अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ till in a great day and always keep smiling